इंडियन TV news देश का तेजी से बढ़ता न्यूज नेटवर्क।
नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडियन टीवी न्यूज। आइए आपको ले चलते हैं आज की बड़ी खबर पर।
एनजीटी के नियमों की राख माफिया द्वारा उड़ाई जा रही है खुलेआम धज्जियाँ। निम्बाहेड़ा चित्तौड़गढ़ जिला तहसील निम्बाहेड़ा, जो सीमेंट हब के नाम से फेमस है और शहर में रहवासियों की कोई सुनने वाला नहीं है। नियमों को तक में रखकर अवैध कार्य खुलेआम हो रहा है, जिससे पूरा शहर परेशान है। आपको बता दें कि इन सीमेंट कंपनियों द्वारा जो कोटा से जो वेस्ट मटेरियल, जो राख बाल कोराक्स माध्यम से पावर प्लांट से जो वेस्ट मटेरियल राख मंगाई जा रही है, उसकी सीमेंट फैक्ट्री में खाली किया जाता है। इस राख वेस्ट मटेरियल को सीमेंट फैक्ट्री वाले सीमेंट बनाने में मिक्स करते हैं। कुछ राख नीचे बच जाती है, उसको ये बाल कर मलिक खुलेआम अवैध रूप से खाली कर रहे हैं, जो कि नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एनजीटी के नियमों की अवहेलना कर रहे हैं। इस पर पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के अधिकारी भी आंख बंद कर कर बैठे हुए हैं, जो ये राख अवैध रूप से खाली कर रही है, जिससे आने जाने वाले राहगीर सांस के माध्यम से उनके शरीर में प्रवेश कर रही है और कई तरह की बीमारियां पैदा कर रही है। पिछले कुछ समय से चर्म रोग, श्वास रोग फैल रहा है। पहले से ही इन सीमेंट फैक्ट्री के प्रदूषण से परेशान है और ऊपर से यह अवैध खुले में रख खाली करके बेच रही है, जिसकी ना तो इन्होंने पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड से परमिशन ली और ना ही प्रशासन से एनओसी। उसके बावजूद भी इस तरह अवैध कार्य करने के बावजूद भी प्रशासन आंख मूंद कर बैठा है। ये राख चित्तौड़गढ़ पर लक्ष्मीपुरा के सामने स्टॉक कर रहे हैं खुले में और सदर थाना में सामने रानीखेड़ा चौराहे पर अवैध रूप से खाली कर रहे हैं। फिर उनको इन सीमेंट की ईंट बनाने वालों को बेच रहे हैं। आपको बता दें कि रानीखेड़ा चौराहे की जमीन और सदर थाना के सामने वाली जमीन सरकारी जमीन होती, फिर उसे पर ये राख माफिया कैसे खाली कर रहे हैं। प्रशासन का इन पर कोई कार्यवाही नहीं करना संदेह के घेरे में खड़ा करता है। निम्बाहेड़ा शहर की जनता पहले से ही इस धूल मिट्टी सीमेंट की कण से परेशान है। उनको इस धूल मिट्टी से कई तरह की बीमारियां हो रही है। अब देखना यह है कि पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड और प्रशासन इन राख माफिया पर कब और क्या कार्यवाही करेगा। ये यूं ही अवैध कार्य चलता रहेगा।
इसी तरह देश दुनिया की हर खबर को जानने के लिए देखते रहिए इंडियन टीवी न्यूज। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिए। धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ।
इंडियन TV news देश का तेजी से बढ़ता न्यूज नेटवर्क।